देश में कोरोना की दूसरी लहर ने जो तबाही मचाई है उसने लोगों को बहुत कुछ सिखा दिया और दिखा दिया लेकिन कोरोना की इस इस्तिती में लोगों के सामने जब ऑक्सीजन, अस्पतालों में बैट, वेंटीलेटर और दवायों की कमी आई तो जो एक दूसरे के काम आए वो लोग ही थे जनता ने अपने जन प्रतिनी दियों को चुन कर उनके हाथ में सत्ता दी थी ताकि मुश्किल के समय में वो उनके काम आए लेकिन ऐसे समय में वो गायब हो गए और जनता को दर-दर की ठोकर खानी पड़ी कोरोना की दूसरी लहर आई तो लॉकडाउन कर्फ्यू जैसे नियम बना दिये गए ताकि ज्यादा लोग बाहर न निकले और संक्रमंड न फैले लेकिन सरकार की तरफ से जनता के लिए बनाय गए नियम शाय सांसत और विधायक ने अपने लिए ही समझ लिए और इसलिए चंता की मदद करने के समय पर सांसद और विधायकों ने अपने अपने शेत्र में जाकर एक बार देखा भी नहीं कि उनके शेत्र की चंता किस हाल में है क्या लोगों को अस्पताल ओक्सीजन दवाईया मिल तो रही हैं आज इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि कि शेत्र के सांसद ने अपने शेत्र में कब-कब दौरा किया और कुरूना के इस समय में जनता के लिए कैसे काम किया एक रिपोर्ट के मुताबेक उत्ताप्रदेश के सभी 80 सांसदों में से 62 सांसद ऐसे हैं जो कुरूना जैसे समय में अपने शेत्र में गए ही नहीं इस रिपोर्ट में सत्ता और फक्ष दोनों के ही सांसद शामिल है जिन सांसदों का घर उनके शेत्र में है वो भी जोरान काफी कम निकले हाला कि कुछ सांसदों ने अपनी जान की परवाना करते हुए कुछ अच्छा काम भी किया सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉंगरिस के अंतरे मध्याक सौनिया गांधी की सौनिया गांदी उनका संसदिय शेत्र राय बरेली है और वो अपने संसदिय शेत्र में आखरी बात 22 जन्वरी 2020 को गई ती तब से 16 महिने हो गए सौनिया गांधी को यहाँ गए अब सांसर्द पति निदी केल शर्मा ही उनका पूरा कामकाज देखते हैं प्रियंका गांदी भी यहां सक्रिय रहती हैं आखरी बार वो 30 सितंबर 2020 को राय बरेली पहुंची थी इसी तरह मैनपूरी सिसांसर्द और समाजवादी पार्टी के सापक मुलायम सिंग उनका संसर्दिय शेत्र मैनपूरी है और वो आखरी बार अपने संसर्दिय शेत्र में 19 अप्रेल 2019 को गए थे इस दिन वो बसपस सुप्रीमो मायवती के साथ चुनार प्रिचार करने पहुंचे थे यानि मुलायम सिंग 25 महीने से अपने संसर्दिय शेत्र के दौरे पर नखी गए हैं अब बात कर लेते हैं देश के प्रधान मंतरी नरेंद मोदी की प्रधान मंतरी नरेंद मोदी का संसर्दिय शेत्र वारनसी है और वो आखरी बार 30 नमबर 2020 को अपने संसर्दिय शेत्र पहुंचे थे शे महीने पहले ही पीम मोदी ने अपने शेत्र का दौरा किया था हलाकि इस बीच उन्होंने साथ बार वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये वारनसी के अफसरों, डॉक्टर्स, कोरोना वारियर्स, स्टूरेंट्स और आम लोगों से बातचीत की है पीम मोदी का संसद्य कामकाज रिटाय आईये सफसर और MLA एके शर्मा समाल रहे हैं अब बात जरा हेममालनी की कर लेते हैं हेममालनी का संसद्य शेत्र मत्रा है और वो आखरी बार अपने संसद्य शेत्र 25 मार्च को गई थी कोरोना के समय में हिममालनी अपने शेत्र में बहुत कम गई थी 25 मार्च को भी वो मुरारी बापू की प्रवचन कथा में पहुंची थी 28 मार्च तक मत्रा में ही रही इसके बाद से वो मत्रा से गायब है माई के पहले हफ्ते में उनके गायब होने का पोस्तर शोशल मीडिया पर बारल होने लगा इसके बाद 18 माई को उन्होंने मुंबई से एक वीडियो जारी किया जिसमें उन्होंने सब के साथ किसानों को वेक्सिनेशन और लॉक्ट्राउन का पालन कराने की सला दी राधे राधे मैं आपकी सांसत हेमा मालनी मुथुरा ब्रिंदावन और ब्रजक्षेत्र के जितने भी गाउं है वहाँ पर रहने वाले मेरे सारे ब्रजवासियों भाईयों भेनों से मैं निवेदन करना चाहती हूँ कोरोना महमारी की इस दूसरी लहर को धहिरे के साथ मुकाबला कीचिये इसके लिए आप भी कर रही हूँ कोरोना से बचाओ के लिए वैक्सिनेशन प्रोग्राम में भाग ज़रूर लीजिए और वैक्सिन ज़रूर लगवाएए ये देखा गया है कि जिन लोगों ने वैक्सिन लगाया है उन पर कोरोना का गंभीर असर नहीं हुआ है मैंने भी दो वैक्सिन शॉट्स लिया है आप भी जल्दी से रेजिस्ट्रेशन करवाए सही समय पर और सही स्थान पर वैक्सिन ज़रूर लगवाए मैं खास तर पर हमारे किसान भाईयों से जो दिन रात खेती में धूप में महनत करते हैं उनसे भी अपील कर रही हूं कि आप वैक्सिन ज़रूर लगवाए अगर इस महमारी से बचाओ चाहिए तो वैक्सिन ज़रूर लगवाना पड़ेगा वैक्सिन लगाओगे तो आप अपने आपको बचाओगे परिवार और देश को भी बचाओगे कोराना को हराना है वैक्सिन ज़रूर लगाना है अब बात रवे किशन की कर लेते हैं जिनका संसद्य शेत्र गोरगपूर है और वो आखरी बार 14 माई को अपने संसद्य शेत्र पहुंचे थे हाला कि रवे किशन ने तो अपने शेत्र का दोरा किया और इतना ही नहीं सांसर निदी से मिले 44 लाग रुपे भी अपने शेत्र के लिए दिये और COVID मरीजों के लिए हेलपलाइन भी शुरू कराई मेंका गांदी मेंका गांदी का संसद्य शेत्र सुल्तानपूर है आखरी बार मेंका गांदी सुल्तानपूर 12 अप्रेल 2021 को गई थी मेंका गांदी ने अपने शेत्र में उक्सीजन प्लांट भी लगवाए और COVID अस्पताल भी शुरू कराए चलिए अब ज़र आपको ये भी बता देते हैं कि BJP और वेपक्ष के UP में कितने सांसदों को कोरोना हुआ था कोरोना काल में सबसे ज़्यादा BJP के 16 सांसर संक्रमित हुए इन में से कुछ ठीक होकर वापिस अपने शेत्र में लोगों के बीच पहुँचे जब कि कुछ कोरोना के डर से घर्म से नहीं निकले ऐसे सांसर अपने प्रते निधी से फोन कॉल के जरिये शेत्र का हालचाल जान लेते हैं बरेली, जौनपूर, अंबेत कानगर, गौनडा, सुल्तानपूर, छासी, बलिया, कुछ शांबी, बाराबंकी, डुमरिया गंच, देवरिया, आजमगर, मुरादबाद, कानपूर, बदायू, मुजफरनगर के सांसर कोरोना संक्रमित होच चुके थे यहां बीजेपी के ही सबी सांसर हैं इसके लावा समाजवादी पार्टी के अधियाक्ष अखिलेश यादा, मुरादबाद के समाजवादी पार्टी के सांसर एस्टी हसन, बिजनौर के बसपर सांसर भी संक्रमित होच चुके हैं लेकिन पास शेतर ऐसे हैं जहां सांसदों के गायब होने तक के पोसर भी लगाय जा चुके हैं इस लिस्ट में सबसे पहला नाम संत कभी नगर के सांसर प्रवीन निशाद काता है प्रवीन निशाद बही हैं जिनोंने 2018 के उप्चुनावों में सपा के टिकेट पर बीजबी प्रत्याशी को गोरकपूर से खराया था लेकिन 2019 साथे आते वो भाचपई हो गए इसके बाद उन्हें संत कभी नगर से लोकसभा का टिकेट भी दिया गया प्रवीन निशाद जीत तो गए लेकिन शेत्र से वो गायब हो गए उनके ही लोकसभा शेत्र में उनके लापता होने के पोस्टर लगा दिये गए अगली बार फिर चुनाव होंगे तो वोट मांगने चुले हैं जाएंगे और जनता हमें वोट दे देगी यह रिपोर्ट उनी सांसदों के लिए है और जनता के लिए भी क्योंकि कुरोना की दूसी लहर में जनता ने जो कुछ देखा और सहन किया उससे उनमें बहुत गुसा है ऐसे में जो सांसद अपने शेत्र में गए ही नहीं उनके लिए मैं बस यही कहना चाहूंगी जरा आप उस जनता के बारे में सोचिए जो चुनाग के समय में थूप में लंबी लंबी लाइनों में खड़ी होका फिर पापको बोट डालने के लिए ज़ाती है और यह सोचती है कि आपके जीतने पर शायद आप उनके लिए कुछ समस्काट